साउथ की बहतेरीन एक्ट्रिस समंथा रूत प्रभू अपनी आउटस्टेंडिंग एक्टेंग और अपने ब्यूडिफुल लुक्स के लिए जानी जाती है आक्ट्रिस फिल्म पुश्पा के बाद से ओल ओवर इंडिया में सेंसेशन बन चुकी है जिसके बाद से समंथा की प्राइवेट लाइफ भी अक्सर लाइम लाइट में रहती है समंथा अपने एक्स हस्बेन नागा चितन्या के साथ चार साल की शादी के बाद डाइवोर्स के लिए भी काफी चल्चा में बनी रही थी समंथा की बॉलिवुड से लेकर साथ की फिल्मों तक डिमांड बढ़ गई थी लेकिन इस बीच समंथा को ऐसी कौन से बिमारी ने जकड़ा जो उन्हें फिल्म इंडस्ट्री से एक साल का ब्रेक लेना पड़ा हाल ही में समंथा ने अपने इंस्टागराम हैंडल पर Ask Me Anything का पोस्ट अपनी स्टोरी से शेयर किया जिसके बाद समंथा के फैंस ने उनसे कई personal और professional सवाल किये जिसके बाद समंथा ने उसके जवाब भी दिये मैं कई फिल्टर्स का यूज कर अपनी फोटो सोशल मीडिया पर अपलोड करती हूँ जिसके बाद समन्था ने बताया कि काफी समय से उनकी स्किन में काफी प्रॉब्लम्स आ रही है जिसकी वज़ा स्टेरोइड है जी हाँ समन्था ने बताया कि वो एक गंफीर बिमारी मायोसाइटिस से जूज रही है जो की एक आटो इम्म्यून कंडिशन है जिसकी ट्रीट्मेंट के लिए उनको स्टेरोइड के शॉट्स लेने पड़ते हैं जिससे उनकी स्किन में काफी प्रॉब्लम्स आ रही है समन्था ने अपनी वीडियो में आगे कहा कि इस प्रॉब्लम में उनकी फ्रेंड सिंगर चिनमै स्रीपदा उनका साथ दे रही है उन्होंने समन्था को उनकी पुरानी नाच्रल स्किन वापस लोटाने का वादा किया है बता दे कि पिछले साल ही समन्था ने अपने ओफिशल इंस्टाग्राम हैंजल से एक पोस्ट चारी किया था जिसमें उन्होंने अपनी गंभीर बिमारी मायोसाइटस के बारे में बताया और उसके बाद उन्होंने फिल्म से एक साल का ब्रेक ले लिया अपनी हैल्थ पर ध्यान देने के लिए धन्य बाद चुरे रही ऐसी बॉलिवूड अपडेट्स के लिए बॉलिवूड केस्टी के साथ